चलिए गाइस स्टार्ट कर लेते हैं। सुनो, जो अपना कल वाला क्वेश्चन था ना, मोर और less it is all done from my side. जो भी मेरे को वो करने का था उस क्वेश्चन के अंदर, जो भी चीजें वो अलग वगैरह थी, वी ऑल हैव डन, ठीक है। आई बस you have to try to compile the data and try to finish it off, ठीक है, और कुछ नहीं है। सुनो, दो मिनट के लिए ध्यान देना, जो कल क्वेश्चन के अंदर किया था वो तुम्हारे पास है ऑलरेडी, ठीक है। बराबर से सुनना जो मैं तुम लोग को वो बोलने वाला हूं। सुनो जरा, देखो, आ, repair and maintenance, I'll read it up from beginning. Repair, uh, Remix PLC makes ready mix cement and operates a small fleet of vehicles which delivers the product to the customers within its delivery area. General data, maintenance records for the previous 5 years reveal the following. Maintenance cost, this was semi-variable, ठीक है, इसका हम लोगों ने कल मेरे ख्याल से लास्ट वर्किंग नोट के अंदर वो एनालिसिस भी कर लिया था। फिर उसके बाद जो ट्रांसपोर्ट स्टैटिस्टिक्स है, <clears throat> now please mute your mics please. आगे transport statistics reveal that there are 5 vehicles, number of journeys each day, average tonnage, average distance. अपना इसका भी काम हो चुका है। अभी बस जो अपना बाकी है वो सारा का सारा कॉस्ट वाला ही पार्ट वो बाकी है। पढ़ो, there are 5 vehicles operating 5 day a week for 50 weeks in a year. Inflation can be ignored. Standard cost data includes drivers wages are 150 each per week. मेरे को ना जल्दी जल्दी साथ साथ में बोलते रहना, दिस इज फिक्स्ड कॉस्ट या वेरिएबल कॉस्ट या सेमी वेरिएबल। मेरे को बोलो ड्राइवर्स वेजेस
Fixed
Fixed.
पर वीक दिया हुआ है तो फिक्स्ड, फिर उसके बाद ये वाला भी पर वीक दिया हुआ है तो फिक्स्ड हो गया, ठीक है। Depreciation on SLM basis with no residual value, life यहाँ पे इयर्स के अंदर दिया हुआ है तो फिक्स्ड कॉस्ट ही हो जाएगा। बस प्लीज याद रखना लोडिंग <coughs> इक्विपमेंट एक होएगा, लेकिन जो व्हीकल्स है ना बेटा वो 5 व्हीकल्स हैं, तो प्लीज इंटू 5 करना ताकि in this case we have all the things for the entire company.
Fixed.
Petrol cost will be 30 पैसे पर माइल, तो वो कौन सा कॉस्ट हो जाएगा, Variable.
Variable. Variable.
Repair cost will be seven and half पैसे। सुनो सुनो सुनो, अभी अगर पर माइल दिया हुआ है ना, then in that case that particular cost will become a variable cost, क्योंकि पर माइल दे के रखा हुआ है, ठीक है, और मैं क्या कर सकता हूं। Vehicle licence cost 400 per annum for each vehicle, per annum दिया हुआ है ना तो फिक्स्ड हो गया। Insurance cost 600 per annum for each vehicle, please याद रखना ये दोनों ईच व्हीकल के लिए है, तो आप लोगों को इंटू 5 व्हीकल्स वो करना पड़ेगा। टायर्स कॉस्ट मेरे ख्याल से अपने उस फॉर्मेट के अंदर it was suppose to be a semi variable cost, no?
Yes, sir.
Yes sir.
हाँ, तो that particular thing we are counting in semi variable. आगे miscellaneous cost will be 2250 per annum in total. मेरे ख्याल से ये भी अभी पर एनम ही दिया हुआ है, फिक्स्ड के अलावा मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं होगा। एक छोटा सा चीज, अगर कभी कोई कॉस्ट सपोज लाइक यू नो ये जो टायर्स कॉस्ट है उन लोगों ने फॉर्मेट दिया, हम लोग उसको सेमी वेरिएबल के अंदर डाल देगा। अभी मेरे को ये चीज मत पूछना सर कभी फिक्स्ड के अंदर डाल दिया तो, ऑनेस्टली अगर मैं एग्जामिनर वो होएगा I will not even think of all such kind of mistakes, क्योंकि क्या है कोई कॉस्ट को फिक्स के अंदर डालो या वेरिएबल के अंदर डालो, मतलब है कि उसको टोटल कॉस्ट के अंदर डालना चाहिए, ठीक है। You can try to obey those norms as much as possible, लेकिन अगर वो नहीं किया maximum examiner half mark deduct कर सकता है, okay, पर item, okay, so nothing beyond that. So don't try to think much sir अगर ये हो गया तो, okay, mostly examiners might not even bother about that particular thing, okay, so in that case you all can just be careful, okay. सुनो आगे, you are required to calculate a standard rate, बोले तो स्टैंडर्ड कॉस्ट, यहां पे कोई प्रॉफिट मार्जिन वगैरह तो है नहीं, पर ton mile of operating the vehicles. चलो ठीक है, सुनो एक मिनट के लिए वेट करना, then you all can start and finish, क्योंकि जो भी मेरे को चाहिए वो हम लोग कल कंप्यूट कर चुके हैं। पूरे साल के अंदर इतना माइल्स, पूरे साल के अंदर इतना टन माइल्स, और मेरा वेरिएबल कॉस्ट रिपेयर वाला 0.05 है, जो फिक्स्ड कॉस्ट है वो 5000 है, ठीक है। तो you are going to be writing after some time operating cost statement, operating cost statement for 1 year, क्योंकि हम लोगों ने तो वैसे भी हर एक चीज 1 ईयर के लिए किया, ठीक है। एक यहाँ पे आ जाएगा फिक्स्ड कॉस्ट। फिक्स्ड कॉस्ट बस एक दो चीजें ध्यान से सुन लेना, then you all can continue. Drivers wages, उसके बाद रिलीफ ड्राइवर्स वेजेस। एक छोटा सा चीज, there are 50 weeks in a year, गलती मत करना, 52 वीक्स मत लेना, सम के ना लिखा हुआ है, अगर नहीं लिख के दिया होता फिर अलग बात है, आप लोग 52 वीक्स ले सकते हो, ठीक है। फिर उसके बाद depreciation, depreciation on the loading equipment. एक मिनट, यहां पे कॉस्ट दिया हुआ है 1 लाख, मेरे को बोलो स्क्रैप वैल्यू नहीं दिया हुआ तो मैं क्या करूं,
Zero.
जीरो, तो डिवाइडेड बाय 5 इयर्स, तो this will give me per annum का डेप्रीसिएशन, ठीक है। फिर उसके बाद डेप्रीसिएशन, uh, ऑन व्हीकल्स, जो डेप्रीसिएशन ऑन व्हीकल्स है तो इट इज 30,000, ठीक है, divided by 5 years, this will give you per year का डेप्रीसिएशन। लेकिन इसके बाद कुछ और बोलो,
Into five.
इंटू 5 व्हीकल्स करना पड़ेगा, ठीक है।
Into five.
फिर उसके बाद यहाँ पे 5 जो आपका व्हीकल लाइसेंस कॉस्ट है, 6 इंश्योरेंस कॉस्ट है, 7, uh, मिसलेनियस है, ठीक है। सो 6 एंड 7, ठीक है। Once your this particular work is done, this will be Roman number 1। Please, this is for each vehicle, this is for each vehicle, but this particular figure is in total. तो फर्स्ट दो को अपने को 5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। उसके बाद Roman number 2, this will be your variable cost. तो वेरिएबल कॉस्ट के ना सबसे पहले पेट्रोल कॉस्ट आ जाएगा। पेट्रोल कॉस्ट इज 30 पैसे पर माइल। कल हम लोगों ने नंबर ऑफ माइल्स कंप्यूट किया था पूरे साल के अंदर कितना माइल्स ट्रेवल होएगा,
One lakh seventy One lakh seventy thousand.
one lakh seventy thousand miles into point three, ठीक है। फिर उसके बाद सेकंड वाला जो है this was repairs, no, okay, repairs यहाँ पे आ जाएगा one lakh seventy thousand miles into, जरा ध्यान से सिली एरर्स मत करना बेटा, सेवन एंड हाफ पैसा है तो सेवन एंड हाफ पैसे बोले तो पॉइंट जीरो सेवन फाइव रुपी आ जाएगा, ठीक है। This will be your Roman number 2। फिर उसके बाद third, now this is wherever you will require my help, semi variable. देखो अभी सेमी वेरिएबल के अंदर ऑनेस्टली दो कॉस्ट हैं, one is repair and maintenance जो शुरू के अंदर था, और उसके बाद एक तुम्हारा टायर्स वाला कॉस्ट है। जो टायर्स वाला कॉस्ट है ना बेटा, दिस इज 3000 रुपीज, वो तो डायरेक्टली कॉपी पेस्ट कर लेने का, लेकिन रिपेयर एंड मेंटेनेंस के लिए मेरा कल का वर्किंग नोट काम में आएगा। उसके अंदर 5000 रुपए का फिक्स्ड पार्ट था, तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली लिख रहा हूं 5000, ठीक है, प्लस पॉइंट जीरो फाइव पर माइल का वेरिएबल वाला पार्ट था, ठीक है, तो one lakh seventy thousand into point zero five, ठीक है। अभी तुम लोगों को मेरा कल वाला स्टेटमेंट भी अभी अभी याद आ जाएगा। अगर मैं पहले इसको कंप्यूट करूं तो एक एलसी के ऊपर 8500 आता है, प्लस 5000, तो ये वाला फिगर 13500 आता है। तुमको समझ में आया कि इस क्वेश्चन के अंदर हमारा आंसर अपने को शुरू से ही मालूम था कि 13500 ही आने वाला है,
Yes sir. Yes sir.
क्योंकि लक बाय चांस यहाँ पे 1,70,000 था बेटा, ओके, तो उसके अगेंस्ट जो कॉस्ट है 13,500। तो अगर इस क्वेश्चन के अंदर ऑनेस्टली तुम लोग वर्किंग नोट 3 अगर नहीं भी बनाते ना इस क्वेश्चन के अंदर तो चलता था। मेरे को लास्ट टाइम बोलो क्यों चलता था,
क्वेश्चन में ही मेंशन
क्योंकि क्वेश्चन के अंदर 1,70,000 के अगेंस्ट जो कॉस्ट है तो वो दिया हुआ है।
दिया है क्वेश्चन गिवन है।
बस the moment you are going to be doing this, this will be your third, this will give you total cost 1 plus 2 plus 3, ये जितना भी आ जाएगा एंड के अंदर अपने को कॉस्ट पर टन माइल चाहिए, so divide by number of ton miles, ठीक है। वो हम लोगों ने कल कंप्यूट किया था पूरे साल का 4,20,000, सारा डेटा एक साल का ही है ना, तो सब कुछ एक साल का ही कंप्यूट किया था। This will start to give you cost per ton mile. मेरे ख्याल से तुमको मेरे इस फॉर्मेट की कोई जरूरत नहीं है, I have done whatever is there in the question only, ठीक है। तुम लोग स्टार्ट करो, you all give the title operating cost statement for 1 year, operating cost statement for 1 year. चलो सुनो, आप लोग के सामने ये वाला चीज है, जो चीज स्क्रीन पे नहीं दिख रहा वो चीज की तुम लोगों को जरूरत भी नहीं है, बस एक मेंटेनेंस कॉस्ट याद रखना, आपके वर्किंग नोट 3 के अंदर मेरे ख्याल से वो वाला चीज था, ठीक है। आप लोग स्टार्ट करो, आपके पास 7 मिनट्स हैं, in 7 minutes you should be able to finish this, please start करो।
Sir drivers wages into five होगा।
हाँ बेटा, तो ड्राइवर्स वेजेस, एक सेकेंड, 150 पर ड्राइवर, ठीक है, there are 5 buses, okay, into 50 weeks, ऐसे कंप्यूट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जो सुपरवाइजर होगा वो एक ही होगा। कल अपना बात हुआ था तो इसलिए मैंने आज बात नहीं किया। स्टार्ट करो। कॉस्ट पर टन माइल 0.44 आना चाहिए। 1,85,000 should be the total cost.
Yes sir.
1,85,000।
Yes sir.
Supervisor is only one बेटा, सो सुपरवाइजर है या रिलीफ ड्राइवर है, वो बंदा सुपरवाइजर है और अगर कोई मेन ड्राइवर एब्सेंट हुआ तो वो उसका भी काम करेगा, रि-, रिलीफ ड्राइवर। तो it will become 200 पर वीक into 50 weeks into 1 person only, तो 10,000 रुपए का आंसर आएगा।
सर आपने आंसर क्या बोला था?
0.44 शायद।
Yes sir.
1,85,000 divided by 4,20,000, 0.44 आता है।
Yes sir.
एक मिनट और दे रहा हूं क्योंकि मेरे ख्याल से कई लोगों का पेंडिंग है अभी तक। स्टार्ट करो प्लीज, जिन लोगों का पेंडिंग है खत्म करो।
Thirty seven five hundred, this is ten thousand, this is twenty thousand, this is thirty thousand. फिर उसके बाद तुम्हारा licence, this is two thousand, three thousand, two two five zero. उसके बाद दिस इज फिफ्टी वन थाउजेंड। ये कितना आता है बेटा? One lakh seventy thousand to
Twenty seven fifty, one twenty seven fifty.
Twelve sir.
One two seven five zero, बस। Correct no all the figures? One lakh eighty five, Zero point four four.
Yes.
चलो आई होप जिसका नहीं आया था ये वाले फिगर्स चेक करके तो आ जाएगा, ठीक है। स्टार्ट कर लेते हैं विद आवर नेक्स्ट क्वेश्चन। पढ़िए, इसका जो शॉर्ट्स है ना, ध्यान से एक बार जरा वो पढ़ लेना। जो गलतियां हो सकती हैं, written those things. There is only one supervisor who is a relief driver also. If there are 5 vehicles, it does not mean that everything you have to multiply by 5. Okay, हर एक चीज 5 से मल्टीप्लाई नहीं करने का। एग्जांपल से लोडिंग इक्विपमेंट, वो तो एक ही होएगा ना बेटा। In calculation of ton miles, ये अपना कल वाला part, do remember that while truck is going it is full, when it is coming back it is empty. So coming back will not be counted for ton miles, ठीक है। For miles we need to take going and coming. Obviously जब भी आ रहा है तभी खाली आ रहा है, पेट्रोल तो लग ही रहा है ना तभी। Maintenance cost is neither fixed nor variable. अच्छा, why it is not fixed? देखो कल मैंने तो वो रीजंस भी दिए थे। As it is different for the 5 years, तो वो पूरा का पूरा फिक्स नहीं है। And neither variable as cost per mile is not same. हम लोगों ने कल वो वाला चीज कंप्यूट भी किया था, hence it is semi variable, ठीक है। चलिए ये वाला काम तुम्हारा हो गया। क्वेश्चन नंबर 16 से स्टार्ट करते हैं। ये वाला क्वेश्चन ना छोटा सा क्यूट सा क्वेश्चन है, अच्छा लगता है मेरे को। Okay, let's start to be doing it. पढ़िए sir please. Union Transport Company supplies the following details in respect of 5 ton truck capacity, ठीक है। Cost of the truck 90,000, estimated life 10 years. ये वाला चीज तुमको डेप्रीसिएशन के लिए काम में आ जाएगा। Life is given in years, so depreciation will be fixed. Diesel oil grease 15 per trip each way.
आ, तो ये वेरिएबल हो जाएगा, ये डीजल कॉस्ट है यार। रिपेयर एंड मेंटेनेंस ये सेमी वेरिएबल हो जाएगा। क्लीनर्स वेजेस ये तो फिक्स्ड ही लेना पड़ेगा, पर मंथ ही दिया हुआ है। क्लीनर्स वेजेस ये भी अपने को फिक्स्ड ही देना पड़ेगा। आगे insurance, tax, general supervision, I think all of them will be taken as fixed only बेटा, ठीक है। आगे the truck carries goods to and fro the city, to and from the city, covering a distance of 50 kilometers each way. तो इधर से इधर जाएगा 50 किलोमीटर है। On outward trip the freight is available to full extent, to full capacity, and on return to the extent of 20% of the capacity. चलो मेरे को अभी अभी वो बोल देना, जब भी ट्रक इधर से इधर जाता है कितना टन्स कैरी कर रहा है, मेरे को वही आंसर देना, कितना टन्स कैरी कर रहा है?
Five ton. Five ton.
5 टन्स। ऊपर लिखा हुआ है बेटा ट्रक का कैपेसिटी 5 टन्स है, और जब भी वापस आता है तभी बोलो
Five ton.
One ton.
1 ton, because it is occupied to the extent of 20% of the capacity, ठीक है।
One ton.
तो यहां पे वही वाला चीज लिखा हुआ है। Assuming that truck runs on an average for 25 days in a month, workout. तुम लोग ना सिर्फ पार्ट ए के लिए ट्राई मारने वाले हो, ऑपरेटिंग कॉस्ट पर टन किलोमीटर, ठीक है। तो जैसे पिछले क्वेश्चन के अंदर किया था, डिट्टो सेम वे में ये वाला काम वो करने वाला हूं। पार्ट बी मत पढ़ना, पार्ट बी वो बाद की बात है, वो बाद में देखेंगे। सुनो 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 सुनो, ध्यान से सुनना जो मैं तुम लोगों को वो बोलने वाला हूं। Operating cost statement for 1 month, यहां पे कोई नोट्स वगैरह वो नहीं बनाएंगे। मेरे को जरा बोलो, तुमको ना यहाँ पे नंबर ऑफ किलोमीटर्स की भी कोई जरूरत नहीं है। मेरे को बोलो क्यों? नंबर ऑफ किलोमीटर्स में निकालूंगा ही नहीं, शायद टन किलोमीटर्स में निकालूंगा, लेकिन नंबर ऑफ किलोमीटर्स मेरे को निकालने की कोई जरूरत नहीं है।
कि सर पर डीजल और वो सब पर
Petrol cost नहीं दी है।
ये आपको डायरेक्टली पर ट्रिप ही दे दिया, तो अभी मेरे को वो डिस्टेंस से क्या करने का यार, ठीक है। तो सुनो, तो सबसे पहले फिक्स्ड कॉस्ट, फिक्स्ड कॉस्ट के अंदर 1 2 3 4 5 6, देयर आर 6 फिक्स्ड कॉस्ट, ठीक है। प्लीज सब कुछ एक मंथ के लिए लेना। उसके बाद सेकंड डीज, uh, वेरिएबल कॉस्ट, वेरिएबल कॉस्ट के अंदर diesel, oil and grease cost, ठीक है। उसका ना तुम लोग को आगे कैलकुलेशन दिखाना पड़ेगा कि एक महीने के अंदर खर्चा कितना होगा। वर्किंग नोट की कोई जरूरत नहीं क्योंकि वो एक लाइन का ही है। सब कुछ एक महीने के लिए चाहिए, प्लीज सिली सिली एरर्स मत करना, ठीक है। This will be your Roman number 2 itself. Third जो है that is semi variable cost, और वो एक ही है रिपेयर एंड मेंटेनेंस, और वो डायरेक्टली देकर ही रखा हुआ है 500 पर मंथ, ठीक है। तो यही चीज तुम्हारा डायरेक्टली रोमन नंबर 3 हो जाएगा। This will start to give you total cost. Total cost 1 plus 2 plus 3, तो यहां पर आ जाएगा बस। इसके बाद अपने को ना पार्ट वन के अंदर क्या चाहिए, we want operating cost per ton kilometre, so therefore divided by number of ton kilometre. इसके लिए भी ना कोई अलग से नोट नहीं बनाएंगे, जो भी कैलकुलेशन होएगा इधर दिखा देना। पिछली बार पांच व्हीकल्स थे, बड़ी बड़ी चीजें थी तो वो कर दिया, अभी कुछ करने की कोई जरूरत नहीं है। जो भी कैलकुलेशन होएगा वो इधर तुम लोग दिखा देना, ठीक है। बस once you are going to be doing this, this will give you cost per ton kilometer. तुम्हारा पार्ट ए जो है इससे खत्म हो जाएगा, ठीक है। You will give the title operating cost statement for one month. बीच में एक दो पॉइंट्स तुम लोग गलत कर सकते हो, but might be I want you all to do those mistakes also, ताकि जब मैं बोलूं एटलीस्ट वो याद तो रहे। उसके बाद तुम लोग लिखो operating cost statement for one month. तो डीजल ऑयल ग्रीस के लिए कैलकुलेशन वो लिखने का है, नंबर ऑफ टन किलोमीटर्स के लिए वो लिखने का है, और बाकी हर चीज प्लीज एक एक महीने के लिए करना। You are making operating cost statement for one month, ठीक है। आप लोग स्टार्ट करो, the question is there in front of you.
Sir जो फ्रेट है वो टैक्स में इंक्लूड रहेगा ना?
Freight के क्या बोल रहे हो बेटा,
तो वो ये आउटवर्ड ट्रिप पे फ्रेट है वो ट्वेंटी।
मेरे को नहीं समझा, फिर से बोलो।
सर फ्रेट है ना वो आउटवर्ड ट्रिप पे टू द ट्वेंटी परसेंट, तो वो तो टैक्स में इंक्लूड रहेगा ना सर?
हाँ, टैक्स के लिए
हाँ सर, मतलब उसमें ही रहेगा ना?
बेटा फ्रेट नहीं, नहीं फ्रेट मतलब अपने को जो भाड़ा मिलेगा, मतलब हम लोग कितना वेट वगैरह तो वो कैरी करेगा, तो freight means that.
Okay okay.
It is not that freight जो यूजुअल सेंस के अंदर होता है। तो फ्रेट मतलब अपने को जो बिजनेस मिलेगा, तो वाइल गोइंग अपने को पांच टन का बिजनेस तो वो मिलेगा, while coming it will be a one ton, ठीक है।
साक्षी करेक्ट है, आगोश करेक्ट है। चिराग गलत है बेटा, प्लीज हर कॉस्ट एक महीने के लिए लेना। Yes Shubham. Jai total cost correct है। टोटल कॉस्ट तुम्हारा 3750 आना चाहिए। प्रथम करेक्ट है। डेप्रीसिएशन चिराग आपने शायद एक साल के लिए लिया, पहला वाला ही कॉस्ट शायद। टोटल कॉस्ट 3750 आएगा। कुशाल आपका आंसर गलत है बेटा, हर चीज एक महीने के लिए निकाल, एक दिन के लिए मत निकाल। देव रॉन्ग है, सृष्टि करेक्ट है। 750 का डेप्रीसिएशन, 500 250, फिर उसके बाद 424। फिक्स्ड कॉस्ट का टोटल बेटा तो वो कित-, कितना आता है?
Twenty five Twenty five
Twenty five hundred.
2500।
hundred.
डीजल ऑयल कॉस्ट 15 जाना 15 आना, ऑब्वियसली दिन का कितना ट्रिप्स है वो दिया नहीं हुआ, तो into 1 trip per day no, into 25 day 750 आ जाएगा, तो ये 3750 आ जाएगा।
Twenty seven fifty.
हम्म, रोशन करेक्ट है वो, कुणाल करेक्ट है। नंबर ऑफ टन किलोमीटर्स हम लोगों ने काफ़ी क्वेश्चंस के अंदर कंप्यूट किया यार, ये तुम्हारा करेक्ट ही होना चाहिए था। तो जब ये जा रहा है 50 किलोमीटर्स इंटू 5 टन्स, जब ये आ रहा है 50 किलोमीटर्स इंटू 1 टन, ऐसा दिन में एक ही बार होता है क्योंकि कुछ नहीं बोला तो दिन का एक ही ट्रिप होगा इंटू 25 डेज, तो ये आ जाएगा 7500, 0.5। ठीक है, ये तुम्हारा आंसर वो होना चाहिए था। किसी का भी गलत है तो अभी आप लोग वो देख लो फिर। ठीक है, चलो सुनो
Sir number of ton kilometre बताओ ना एक बार।
बेटा, इधर से इधर का जो डिस्टेंस है, सपोज ये ए पॉइंट है और बी पॉइंट है, 50 किलोमीटर का फर्क है। जब ये जाएगा तभी 5 टन कैरी कर रहा है, ये हो गई तो जाने की कहानी। जब ये आएगा 50 किलोमीटर ही ट्रैवल कर रहा है लेकिन 1 टन, सो देयरफॉर जाने का हो गया 250, आने का हो गया 50, so it is 300 ton kilometres in one trip. 300 ton kilometres जाना आना, ऐसा दिन का एक ही बार होएगा इंटू 25 डेज, जैसे आज तक किया है। बेटा डेप्रीसिएशन डिवाइड बाय 12 नो यार, 90,000 इज द कॉस्ट। अभी उसके अंदर मैं क्या बताऊं बेटा, divided by 10 years into 1 by 12 no, you are making for 1 month. सब लोग का 0.5 आ गया बेटा,
Yes sir.
चलो ठीक है, सुनो सुनो, अभी इसके बाद ना जो कहानी है वो इजी कहानी है, कॉम्प्लिकेट मत करना, ठीक है।
Yes sir.
मैं अभी यहां से आगे स्टार्ट कर रहा हूं, सुनो। Rate per ton per trip that the company should charge if profit of 50% on freight is to be earned. Freight मतलब the bhada that we are going to be charging to the customer. It is something like 50% of selling price. It is something like that. ठीक है? So in this particular case, अभी हम लोग start कर लेते हैं. You will give the title rate per ton per trip. Rate per ton per trip.
Rate per ton per trip. सुनो, हम लोग ना इस फिगर से स्टार्ट हो जाते हैं 0.5 से, तो राइट डाउन प्लीज, लिखो कॉस्ट पर टन किलोमीटर 0.50। अच्छा, तुमको क्या चाहिए? Rate per ton per trip that the company should charge. अभी कॉमन सेंस है, whenever we will charge to the customer, we will not charge our cost, we will also charge our
Profit.
profit. तो प्रॉफिट भी तो ऐड करना पड़ेगा, तो प्रॉफिट ऐड कर देते हैं। Cost plus profit will give you selling price, लेकिन सेलिंग प्राइस वर्ड के बदले में I write down the word freight जो सम के अंदर है। फ्रेट मतलब द भाड़ा that you charge from your customers, so this will give you freight per ton kilometre. अच्छा, प्रॉफिट का परसेंटेज जरा चेक करो, इट इज 50% ऑन फ्रेट। अभी कल मेरे ख्याल से ऐसा ही किया था तो तुम लोग को याद तो हो ही गई। इट इज 50% ऑन फ्रेट, तो वो 50 वो 100, तो मेरे को बोलो कॉस्ट कितना हो जाएगा?
पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव दोनों।
हाँ, तो वो भी 50 ही हो जाएगा, तो ये वाला फिगर भी 0.5 ही हो जाएगा। अच्छा, although this is not your answer, okay, why this is not your answer?
Sir, it is per kilometer.
Uh, सुनो, अपने को सम ने क्या बोला है? अपने को सम ने ये बोला है rate per ton per trip, rate per ton per trip that company should charge if profit of, देखो ये जो है ना, this is rate per ton kilometre. अगर मैं तुम लोग को कभी पूछूं ये 1 रुपी का मतलब क्या हुआ, मेरे को वो बोलो ना।
एक किलोमीटर एक टन।
One ton one fifty kilometre. एक किलोमीटर के एक का एक रुपया।
हाँ, अगर हम लोग कस्टमर लोगों को, अगर हम लोग कस्टमर लोगों के लिए एक टन कैरी करेगा for 1 kilometre, we are gonna be charging them 1 rupee, ठीक है। लेकिन सम ने क्या बोला है, उनको ना फ्रेट पर टन पर ट्रिप चाहिए। तो एक लाइन जरा छोड़ो, यहां पे लिख के रखो, they want freight per ton per trip. अच्छा, तो ऑब्वियसली मेरे को जरा बोलो यहां से यहां तक पहुंचने के लिए मैं किससे मल्टीप्लाई करूं? मेरे को नंबर मत बोलना, मेरे को वर्ड्स बोलना
Number of trips.
है। Number of,
Number of
number of kilometres per trip, no, तो इनटू यहां पर number of kilometres per trip.
Yes,
सुनो, अभी अपना पोपट मत करवाना एंड में आके। मेरे को जरा बोलो, कस्टमर लोगों को अपने को रेट पर टन पर ट्रिप बोलने का है, अपने को उनको रेट पर टन पर किलोमीटर नहीं बोलने का है, वो तो वन रुपी का है, वो अपने दिमाग के अंदर है। लेकिन कस्टमर पूछेगा तो मैं उसको रेट पर टन, मैं उसको बोलेगा इधर नहीं, मेरे को वो सेंटेंस नहीं बोलने का, वरना I will give the answer also. मेरे को जरा बोलो मैं यहां पर कितना लिखूं, छोटा छोटा लिखता हूं, फिफ्टी लिखूं कि हंड्रेड लिखूं? कॉमन सेंस यूज करना।
Hundred.
Hundred. Hundred. Fifty.
Fifty. Fifty.
अभी दो ही आंसर पॉसिबल है यार, या फिफ्टी आएगा या हंड्रेड आएगा, बोलो।
Fifty. Hundred. Hundred.
Fifty.
ऑब्वियसली पचास ही आएगा ना, कोई कस्टमर कभी ऐसा थोड़ी बोलेगा तू मेरे गुड्स को इधर से इधर लेके जा और वापस भी ले आना, गुड्स को घुमाने का थोड़ी है बेटा। Customer will tell us to carry the goods from one place to another, no
One way.
Yes sir.
obviously no, it is not like तुम्हारा वो जो राइड वगैरह होती है कि, कि घूमने का ऐसा, okay, goods will be transported from one place to another. तो ऑब्वियसली इन दिस केस यहां पर, यहां पर लिख लेना फिफ्टी, लिख लो इधर, answer will become fifty. Obviously customer will be telling them please transport the goods from this place to this particular place. Okay, तो ऑब्वियसली ऐसा थोड़ी होएगा कि गुड्स को लेके भी जाएगा और वापस भी लेके आएगा, तो फिर तू लेकर क्यों गया था जब वापस ही लाने का था तो। ओके चलो, मैंने यहां पर देख लो क्या क्या लिखा है। There is only one trip per day as nothing is given to you. Fifty percent of freight, freight means rent to be recovered from the customers is like fifty percent on sales. Okay, I think that will be enough only. चलो सुनो, अपना Transport Sector that carries the goods ना, उसका लास्ट एक अच्छा क्वेश्चन, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन बहुत फालतू क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, मेरे को इस क्वेश्चन से अच्छा कुछ लगता ही नहीं when it comes to calculation of number of ton kilometres वगैरह, ये वो सॉलिड क्वेश्चन है, पढ़ो। Global Transport Limited charges rupees ninety per ton.
for its 6 tons truck lorry load from city A to B. तो ग्लोबल ट्रांसपोर्ट लिमिटेड जो है ना क्या करता है, चार्जेस 90 पर ton, it's not 90 per ton kilometre, it is rupees 90 per ton for its 6 tons truck lorry load from city A to B. A to B जब गुड्स लेके जाएगा ना तो कस्टमर को कितना रुपीज चार्ज करेगा, 90 पर टन, ठीक है। The charges for the return journey are 84 पर टन। चलो ठीक है, तो जब भी वापस लाता है, मतलब जब भी बी टू ए आ रहा है तभी अपना जो चार्जेस है वो कितना हो जाता है, 84। These are the selling prices, these are the rate cards for the customer, ठीक है। कस्टमर इसके हिसाब से अपने को पैसा देगा। No concession or reduction in these rates is made for any delivery of goods at intermediate station C. वो लोग क्या बोलते हैं, इसके अंदर कुछ कंसेशन या रिडक्शन नहीं होने वाला अगर बीच में हम लोगों ने गुड्स सी के अंदर डिलीवर किए तो। ए और बीच के, ए और बी के बीच में एक सिटी और आता है, उसका नाम क्या है, सी। अगर कोई कस्टमर बोलेगा ना सी पे गुड्स उतार देना, हम लोग उतार तो देगा लेकिन अपने से फालतू का डिस्काउंट वगैरह नहीं मांगने का। तो अपना चार्जेस मेरे को बोलो, जब भी ए टू बी गुड्स लेके जाएँगे तभी कितने का रहेगा,
90 percent.
Ninety
90 पर टन, और जब भी बी टू ए आ रहा है तभी 84, ठीक है।
eighty four.
और बीच में सी में गुड्स उतारेगा कोई डिस्काउंट वगैरह नहीं मिलने वाला, ठीक है। आगे चल पड़ते हैं। इन जैन ट्रक में 12 outward journeys for city B with full load, out of which 2 tons were unloaded twice in the way of city C, ठीक है। वो लोग क्या बोलते हैं, जैन के अंदर ना ट्रक ने 12 बार आउटवर्ड जर्नी किया, तो आउटवर्ड बोले तो ए टू बी, ठीक है, जिसके अंदर से दो बार, जिसके अंदर से दो बार, ये दो बार 2 टन हम लोगों ने कहां पर उतार दिए, सी में उतार दिए, ठीक है। आगे पहले मेरे को जरा एक चीज बोलना, सम के फर्स्ट लाइन पे पढ़ के बोलो, मेरे को जरा बोलो कि ट्रक का कैपेसिटी कितना था,
छह टन।
6 टन। तो अभी ये क्यों पूछा तुमको नेक्स्ट लाइन से समझ में आएगा। The truck carried a load of 8 tons in its return journey for 5 times. अभी ट्रक का जो कैपेसिटी था वो 6 टन था, लेकिन ट्रक कितना टन कैरी कर रहा था, 8 टन। शायद तुम लोगों ने रोड, रोड्स के ऊपर ऐसे ट्रक देखे होंगे जो ओवरफुल होता है, उसके बाजू से जाओ तो लगता है कि अपने ऊपर तो वो गिर जाएगा कभी भी। तुम लोगों ने ऐसा कुछ देखा कभी? हाँ, तो देखना फिर।
Yes sir.
Yes.
ओके, अभी, अभी हमारी पुलिस की एफिशिएंसी भी देखो जरा।
सर बहुत बार देखा है।
Truck carried a load of 8 tons in his return journey for 5 times, but was only once caught by police. Okay, ये क्वेश्चन तो इंडिया का ही है। ओके, तो एक ही बारी बस वो पुलिस ने पकड़ा। आगे, and 1200 rupees was paid as fine. Okay, for the remaining trips the truck carried full load, out of which all the goods on load were unloaded once at city C. ठीक है, इसका मैं तुमको एक डायग्राम शुरू के अंदर दे दूंगा। The distance from A to B and city B are 140 kilometers and 300 kilometers respectively. ठीक है, एनुअल वर्ड को अंडरलाइन करना। Annual fixed cost and maintenance charges are 60,000 and 12,000 respectively. आगे running charges, running charges spent during Jan are 2944. You are required to find cost per absolute ton kilometer and profit for the month of Jan. जो भी हम लोग 10 टन किलोमीटर्स आज तक निकाला ना, उसको कई लोग absolute ton किलोमीटर भी बोलता है। तो बेटा वो वही चीज है जो आज तक किया, so nothing so strange as such. ठीक है, चलो सुनो, नीचे शॉर्ट्स पढ़ के इस क्वेश्चन के ना कोई यूज नहीं होएगा, क्योंकि क्वेश्चन इतना बड़ा था कि अगर मैं इसका शॉर्ट्स बनाने के लिए जाता वो 3-4 पेज वो चले जाते। ओके, तो in any case we all will start. देखो आपको क्या करना है, let's find out cost per ton kilometre. ठीक है, तो कॉस्ट पर टन किलोमीटर अपने को जैन मंथ के लिए चाहिए। So let's compute number of ton kilometres for the month of Jan. तो यहाँ पे लिख के रखना कैलकुलेशन ऑफ, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, पहले ना एक ऐसा डायग्राम बना ले बेटा, ए बी और बीच में सी आता है, उसके बाद you all can write down calculation of number of ton kilometres for Jan. अच्छा सुनो, मैं वो डिस्टेंसेस ना पहले लिख देता हूं। Distance from A to C and B, B मतलब ए टू बी ओनली बेटा, आर 140 एंड 300। तो ए टू सी का जो डिस्टेंस है ना 140 किलोमीटर्स है, पूरा का पूरा ए टू बी जो है वो 300 किलोमीटर है, तो सी टू बी कितना हो जाएगा 160 किलोमीटर्स। अच्छा सुनो, तुम लोग को ना नंबर ऑफ टन किलोमीटर्स चाहिए फॉर जैन। अभी तुम लोगों को, as I told, this is one of the finest question that we all have as far as calculation of number of ton kilometers go. तुमको जो चीज चाहिए ना वो मैं तुम लोगों को अंडरलाइन करके दे रहा हूं, ठीक है, तो तुमको सिर्फ वही वाला डेटा पढ़ने का है, ठीक है। ऑल्दो इसके अंदर ये जो 1200 रुपीज पेड एज फाइन ना, तुमको वो वाला डेटा काम में नहीं आएगा। ये वाला डेटा पढ़ो, तुमको एक चीज बोल सकता हूं, be careful about one thing कि ट्रक ने 12 लोड 12 बार इधर से इधर गया, तो ऑब्वियसली इधर से इधर भी तो आया। सारी की सारी जर्नी काउंट करना भूल मत जाना, ओके। तुमको 12 बार ए टू बी का के, ए टू बी का केस करने का है, 12 बार बी टू ए का भी ऑब्वियसली केस करने का है, ठीक है। You want number of ton kilometres, okay. तुम्हारे पास 8 मिनट है, किसी को भी अगर इस क्वेश्चन का आंसर आया, brilliant work done, okay. Try, मेरे को प्राइवेट मैसेज करना whenever you get the answer.
रफ के अंदर लिख लिख के करो, कैल्सी के ऊपर मत करो, आंसर कभी भी नहीं आएगा। नाइन मिनट्स देता हूं, टाइम लगेगा। महक गलत है बेटा, तने गलत है, विजित करेक्ट है, उज्जवल रॉन्ग है बेटा। एक महीने के लिए काम कर रहे हो प्लीज, जैन मंथ के लिए।
सर रिटर्न में लोड सिर्फ पांच टाइम ही कैरी कर रही थी ना, बाकी जो सात टाइम था तभी कुछ भी लोड नहीं कैरी कर रही।
यहां पे लिखा हुआ है फॉर द रिमेनिंग ट्रिप्स, पढ़ ध्यान से।
अच्छा ठीक।
Vatsal wrong, Shubham wrong, Siddhant wrong, Kaushal wrong, Kritika wrong, Kunal correct, Pratham wrong. मेरे को प्रथम आप टोटल बताना, शायद आप एक तरफ का बता रहे हो। नेहा रॉन्ग, करणदीप बेटा आराम से सोच किस चीज का आंसर दे रहा है बेटा। 160 इंटू 6 टन्स भी करेगा सबसे छोटा वाला, वो भी 960 हो जाता है। Vatsal wrong, Dev wrong, Kushal Jain correct, Mansi correct, Mahak wrong, Ayush wrong, Dhruv wrong, Simran wrong, Himanshu wrong, Ayush wrong, Sakshi Shah correct है वो। चलो सुनो, मैं बस एक ही चीज गलत नहीं करने वाला हूं। आ, वत्सल करेक्ट है। ओके सुनो, मेरे को इंडिविजुअल अमाउंट नहीं मालूम कि गोइंग और कमिंग का, मेरे को टोटल अमाउंट मालूम है। सुनो, I try to take care कि मैं 12 बार जाना 12 बार आना का ट्रैक रखूं, बस वो कर लूंगा तो सब आंसर मेरे करेक्ट ही हो जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले in Jan truck made 12 outward journeys for city B with full load, full load बोले तो 6 tons, of which 2 tons were unloaded twice in the way of city C. तो 12 बार के अंदर से 2 बार कुछ अजीब हुआ, मतलब बाकी 10 ट्रिप तो नॉर्मली रहे, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट। तो यहां पे पहले जरा लिखना 12 आउटवर्ड ट्रिप्स, उसके अंदर से पहले मैं 10 ट्रिप्स का बात कर लेता हूं। अच्छा, मेरे को अभी दो चीजें बोलना, ये 10 ट्रिप के अंदर कितने टन्स कैरी हुए कितने किलोमीटर्स के लिए, बताओ।
Six tons carried for 300 kilometer.
6 टन्स कैरी हुए for entire distance. Entire distance बोले तो ए से लेके बी तक। Okay, so therefore into 6 tons into 300 kilometre. तुम लोग साथ साथ में कंप्यूट करके प्लीज वो लिखते रहो, मैं नहीं लिखने वाला हूं। अच्छा, बाकी दो
तो और एक बार ये बताओ ना सर,
क्या हो बेटा,
और एक बार बताओ ना सर ये।
जो यहां पे लिखा है वही काम कर रहा हूं। ट्रक में 12 outward journeys for city B with full load, full load बोले तो 6 टन्स, और which 2 tons were unloaded twice in the way of city C. दो बार कुछ अजीब हुआ कि गुड्स यहाँ पे उतार दिए, मैं वो दो बार का बात ही नहीं कर रहा हूं, मैं बाकी 10 ट्रिप का बात कर रहा हूं। तो बाकी 10 ट्रिप यहां से लेके यहां तक थे, ऑब्वियसली मतलब 300 किलोमीटर्स और 6 टन कैरी कर रहे थे, तो वही वाला काम किया बस, ठीक है। आगे अभी बाकी दो ट्रिप्स के अंदर क्या हुआ, बाकी दो ट्रिप्स के अंदर 2 tons were unloaded twice in the way of city C. मतलब ट्रक जब भी ए टू सी आ रहा था ना, मेरे को बोलो कितना टन्स कैरी कर रहा था,
6 kilometer, 6 ton.
6 टन, और उसके बाद 2 टन सी में उतार दिया, मतलब आगे कितना टन लेके गया, 4।
4 ton.
तो मैं क्या कर रहा हूं, यहां से लेके यहां तक की दो बार की कहानी अलग से करता हूं, यहां से लेके यहां तक की दो बार की कहानी अलग से करता हूं, ठीक है। तो यहां पे लिखना 2 ट्रिप्स। मेरे को पहले तुम लोग येलो वाली कहानी बताओ, बोलो,
Into 6 tons into
Two ton.
इंटू 6 टन्स इंटू कितना किलोमीटर्स, 140 किलोमीटर्स।
140 kilometer. 140.
One forty.
2 टन्स तो खाली कर दिया, तो जो है उसी के बारे में बात करेगा ना। आगे बाकी अब मैं ग्रीन वाले का बात कर रहा हूं, मेरे को अभी जरा बोलो 2 ट्रिप्स, आगे बोलो ना,
4 tons into 160 kilometer.
4 टन्स इंटू 160 किलोमीटर्स। ये हो गई जाने की कहानी। टोटल मत मारना, एंड के अंदर एक ही बार मारेंगे।
आगे 12 रिटर्न ट्रिप्स, अभी ये वाला पार्ट रब कर देता हूं। 12 ट्रिप्स वापस भी तो आ रहा है, उसके से देखो 5 बार की कहानी ये है। Truck carried a load of 5 tons in its return journey for 5 times but was once caught by police. तो चलो ठीक है, तो ये 5 ट्रिप्स की कहानी खत्म कर रहा हूं। मेरे को बोलो what into what into what.
Five.
5 trips into
Six.
8 tons, no, Into कितना किलोमीटर्स बेटा?
Yes. Three hundred.
300 किलोमीटर्स। ये कंप्यूट कर लो। आगे अभी एक मिनट, मेरे को बोलो आते वक्त 5 ट्रिप की कहानी खत्म हो गई तो कितने ट्रिप्स बच गए जिसके बारे में बात करने का है?
Seven.
7। तो 7 के अंदर से जरा देखो क्या हुआ फॉर द रिमेनिंग ट्रिप्स। एक मिनट, बाकी सब रब कर देता हूं। फॉर द रिमेनिंग ट्रिप्स बोले तो 7, the truck carried full load, full load, full load, full load बोले तो 6 के 8,
Six ton.
6 tons, out of which all the goods on load were unloaded once at CTC. तो एक मिनट, अभी ना ट्रक इधर से इधर आ रहा है बेटा, तो वो 7 बार वापस आ रहा था, उसके अंदर से एक बार उसने सारा का सारा गुड्स किधर खाली कर डाला? सी पे। ठीक, तो मैं क्या बोलता हूं, मतलब बाकी 6 ट्रिप्स जो थे, ये जो 7वां ट्रिप था वो अलग से बात कर लेंगे, मतलब जो बाकी 6 ट्रिप थे वो तो नॉर्मल थे। नॉर्मल बोले तो मेरे को जरा बोलो 6 इंटू, आगे बोलो, आगे बोलो,
Six,
6 टन्स, आगे बोलो इंटू 300 किलोमीटर्स।
Three.
अच्छा, आते वक्त मैंने अभी तक कितने ट्रिप्स के बारे में पूरा बात कर लिया है?
Eleven.
11, 11, ठीक है। और वो आखिरी बार क्या हुआ? आखिरी बार क्या हुआ? ट्रक इधर से इधर आ रहा था और सारा का सारा सामान सी पे उतार दिया। मैं वही लाइन पढ़ने जा रहा हूं। For the remaining trips the truck carried full load, बोले तो 6 tons, out of which all the goods on load were unloaded once at city C. तो एक बार ऐसा हुआ सारा गुड्स जो है वो सी में उतार दिया। तो मेरे को जरा बोलिए जो आखिरी वाला ट्रिप था इसके अंदर सी टू ए वो कितना लोड लेके गया?
Zero.
0, ठीक है।
Zero.
लेकिन बी टू सी कितना लोड लेकर आया?
Six ton.
Six.
6 टन। अब मेरे को बराबर से बोलना, ये लास्ट चीज है, मेरे को बोलो what into what into what.
One sixty.
Into one
1 trip into
six
6 tons into 160 kilometres, ठीक है, ये कर लो, टोटल 44,720 आना चाहिए, ठीक है। चलो ये वाला काम तुम्हारा हो गया। मैं रिक्वायर्ड पार्ट पे आ रहा हूं। You are required to find out cost per absolute ton kilometre, so let's find out that. लिखो calculation of cost per absolute ton के स्पेलिंग टी ओ एन है शायद, टन किलोमीटर। अच्छा, तो अपने को कॉस्ट निकालना पड़ेगा। अभी यहाँ पे ना कॉस्ट ऑनेस्टली आप लोगों को डायरेक्टली दे के रखा हुआ है, बस एक काम अपने को करना पड़ेगा। देखो एनुअल फिक्स्ड कॉस्ट जो फिक्स्ड कॉस्ट ही होएगा, मेंटेनेंस कॉस्ट जो सेमी वेरिएबल हो जाएगा, और this much and this much, running charges spend during Jan, तो रनिंग चार्जेस मतलब जो अपना जो वेरिएबल कॉस्ट होता है। अभी मैं यहाँ पे यार एक स्टेटमेंट क्या बनाऊं, तीन ही तो वो टोटल चीजें हैं, I will write down just like that only, so that's fine. You all can write down fixed cost. सुनो, जो तुम्हारा फिक्स्ड कॉस्ट है इन दिस केस, आ, ये पूरे साल का दिया हुआ था ना, 60,000 डिवाइडेड बाय 12, 5,000। फिर उसके बाद आ, आगे कौन सा है, मेंटेनेंस कॉस्ट। आप लोग उसको वो सेमी वेरिएबल का हेडिंग दे के भी वो वाला काम वो कर सकते हो। अभी वो एक एक चीज ही है यार, तो let's just directly write it, that's okay. So 12,000 divided by 12, 1,000।
फिर उसके बाद रनिंग चार्जेस, आप लोग उसको वेरिएबल कॉस्ट का वो हेडिंग देके उसके बाद भी काम। लेकिन ये जो रनिंग चार्जेस है ना, ये जैन का ही दिया हुआ है बेटा, तो दिस इज 2944। अच्छा, तुम्हारे दिमाग में आएगा सर क्वेश्चन के अंदर एक और कॉस्ट भी तो है, लेकिन वो मेरे को एक मिनट के बाद पूछना, अभी मत पूछो। 8944 अपने को कॉस्ट पर टन किलोमीटर चाहिए, so divide by number of ton kilometres, 44720। तो कॉस्ट पर टन किलोमीटर
0.2.
पॉइंट टू। अच्छा, मेरे को पूछो ना सर आपने एक कॉस्ट तो लिखा ही नहीं, आप भूल गए, मेरे को बोलो कि कौन सा कॉस्ट
Fine. Police fine.
जो फाइन दिया पुलिस को। अभी ये व्यू इंस्टीट्यूट का है, not mine, but I tell it to you all. वो लोग क्या बोलते हैं कि ना हम लोगों ने कॉस्ट पूछा हुआ है, और वो लोग ये बोलते हैं कि 1200 रुपीस का जो फाइन दे रहे हो ना, it is not a cost, it is a loss, तो उसको कॉस्ट के ना मत इंक्लूड करो। वेरी गुड, ओके, ऐसा इंस्टीट्यूट बोलता है। I'm not saying it's wrong, but might not be fully correct also. You all will understand every kind of loss will increase your cost, no? You can try to be saying कि every loss increases your cost. Example के तौर पे अभी मैं पढ़ा रहा हूं, ये टैबलेट जो है वो खराब हो गया, कोई ऐसा बोल सकता है सर आपका लॉस हो गया, कोई ऐसा भी तो बोल सकता है सर अभी आपका कॉस्ट बढ़ गया। ओके, इनफैक्ट अगर मेरे पास इंस्टीट्यूट का आंसर नहीं होता तो मैं पक्का इंक्लूड करता उसको। क्यों? मेरे को जरा बोलो पुलिस को फाइन क्यों दिया?
क्योंकि सर दो टन एक्स्ट्रा लेके गए थे।
दो टन एक्स्ट्रा लेके गए थे। जरा सोचो ना, जब आप लोगों ने टन किलोमीटर्स कंप्यूट किया तो आपने वो दो टन्स भी इंक्लूड किया ना, तो you can also be saying that that
Yes sir.
Yes sir.
1200 rupees is extra cost to carry those 2 tons. तुमको समझ में आता है?
Yes sir. Yes sir.
Although institute has done one thing, so I am not trying to give you my view, but I'll give you by way of a note for sure. Okay, तुम लोग इंक्लूड करोगे, ऑनेस्टली किसी की हिम्मत नहीं है to give it wrong. Okay, but क्या हो जाता है wherever there is a झगड़ा, no, I try to be saying अभी मार्क्स के बारे में वो बात है. Okay, so therefore do whatever the institute has done. Okay, तो you all can write, write down over here note and write down, लिखो fine paid, fine paid to police is a loss and not a cost. Hmm.
Full stop. Therefore देव यहाँ पे कस्टमर वगैरह कुछ पे जो आपने वो पूछा है कुछ वैसा नहीं होने वाला, योर चार्जेस आर फिक्स्ड बेटा। ओके, तो तुम लोग अपना चार्जेस फिक्स वो कर ही चुके हो, you are just trying to find out the cost for your reference. Okay, मैंने क्या बोला था मैं भूल गया। Fine paid to police is a cost and not a loss,
Is a loss, not a
Is a loss.
is a loss and not a cost, therefore it has been excluded, therefore it has been excluded from cost. Full stop. Alternately, it can be included also. देव जो आप पूछ रहे हो, uh, alternately it can be included as a cost also.
It can sir repeat करना alternately.
Alternately it can be included as a cost also. देव जो आप पूछ रहे हो ना, that stems from the fact that you all have done your process costing. Okay, I think so, इसलिए वो वाला डाउट आपके दिमाग में आया। तो just for you, the other people you all might not, uh, hear it. तब जब हम लोग नॉर्मल कॉस्ट कंप्यूट करते हैं, ठीक है, that is basically done because that time we start to be thinking selling prices will be based on cost. यहाँ पे आपके पास सेलिंग प्राइसेस वगैरह हैं, ठीक है, तो सेलिंग प्राइसेस वगैरह हैं, तो it's not that we are computing the cost ताकि we can fix the prices. अगर एंड के अंदर अपना कॉस्ट जो है तो वो ज़्यादा लग गया, okay, will bear that much amount of loss in profit. Okay, I hope that's okay. एक मिनट, कुछ और doubt? Third line was not, which third line बेटा, एक मिनट, नहीं, the answer will remain से। ये वाला अगर लाइन नहीं होता ना, ओके, तो यहाँ पर वो लोग तेरे को रेट पर टन किलोमीटर देते, फिर वो लोग तुमको रेट पर टन नहीं दे सकते थे, ठीक है, तो फिर अपना कैलकुलेशंस अकॉर्डिंगली होता। So if it is rate per ton then they have to give you this particular line, okay, if it is not there then they give you rate per ton kilometre, ठीक है। चल अभी आगे उन लोगों ने एक और चीज भी लिखा हुआ है, प्रॉफिट फॉर जैन निकाल के दो। तो चलो ठीक है, तो यहां पे अभी वो लिख लेते हैं calculation of profit for Jan.
अच्छा देखो, profit is always net of two things बेटा, एक रेवेन्यू और एक कॉस्ट। तो लिखो रेवेन्यू फॉर जैन। अभी तुम प्रॉफिट निकाल रहे हो, ठीक है। अच्छा सुनो, रेवेन्यू के नीचे पाँच लाइन जरा छोड़ो, उसके बाद लिखो लेस कॉस्ट फॉर जैन। अच्छा मेरी बात सुनो, कॉस्ट तो बेटा सम के अंदर डायरेक्टली वो दिया हुआ है ना अपने को, मतलब ये हम लोगों ने कंप्यूट किया ना अभी अभी कॉस्ट, तो cost for the month of Jan बिल्कुल राइट हैंड साइड पे लिख लेना 8944। अच्छा मेरे को जरा बोलो, अब तो एक चीज लिखना ही पड़ेगा, मेरे को बोलो क्यों, मेरे को बोलो अब एक चीज, वो 1200 रुपए का फाइन ना, अभी तो प्रॉफिट निकाल रहे हैं बेटा।
Profit, profit.
ओके प्रथम, अगर उसका हेड नहीं मालूम, you can make a new head others. मेरे ख्याल से मैंने एक लेक्चर के अंदर तो वो बोला ही था। ओके, तो you, you can be doing it, that's fine, ठीक है। Fine paid to police 1200। अच्छा ये सम मैं दो ही रीजंस की वजह से कर रहा हूँ, दो ही रीजंस की वजह से। एक था calculation of ton kilometres that many people got correct also, so that was good. Now the other part is computing the revenue. अभी तुमको ना वो 12 ट्रिप्स के बारे में फिर से बात करना पड़ेगा कैल्सी के ऊपर, और किधर लिख के करना, दैट विल बी बेटर। जब भी ट्रक गुड्स ए टू बी लेके जाता है ना, तो 90 रुपीज पर टन चार्ज करता है, जब भी वापस आता है तभी 84, ठीक है। अगर बीच में सी के अंदर गुड्स ड्रॉप हुए तो कोई डिस्काउंट नहीं मिलने वाला है। अभी तुम लोग को मैं 4 मिनट दे रहा हूँ, नहीं चलो 5 मिनट दे रहा हूँ, मेरे को तुम लोग जैन का रेवेन्यू निकाल के दो, जैन मंथ का रेवेन्यू निकाल के दो। आयुष उसका कुछ नहीं करते, that is your profit, you take it no. Agosh correct है, महक करेक्ट है, Roshan wrong, Pratham wrong, Shridhar correct, Sunil wrong, Kunal Saraf correct.
करेक्ट है ध्रुव, तने करेक्ट। चलो मेरे ख्याल से मैं स्टार्ट करता हूँ, तुम्हारे पास एक्सेसिव टाइम ही था, ठीक है, तो चलो स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पे भी लिखना 12 आउटवर्ड जर्नीज। सुनो, 12 बार के अंदर से 2 बार कुछ अजीब हुआ था, लेकिन वो जो अजीब हुआ था ना, can you continue what, what I should speak further,
करेगा।
उसकी वजह से रेवेन्यू को कोई फर्क नहीं पड़ता बॉस, ओके, क्योंकि वो तो बीच में ही गुड्स ड्रॉप किए थे ना, उसके अंदर क्या फर्क पड़ता है। तो मैं 12 जर्नीज का कैलकुलेशन इकट्ठा ही खत्म कर रहा हूं, 12 ट्रिप्स इनटू, वत्सल करेक्ट है, वो हिमांशु करेक्ट है, 12 ट्रिप्स इनटू। अच्छा मेरे को जरा बोलो कितना टन्स बेटा ए टू बी, 6 टन्स ना, 6 टन्स।
Tons.
बीच में कुछ ड्रॉप भी किया था, वो टन किलोमीटर्स के लिए काम में आएगा, वरना तो काम में नहीं आएगा। इनटू कितना रुपीस, 90 रुपीस, टोटल कर लो इधर। उसके बाद 12 रिटर्न जर्नीज। अच्छा मेरे ख्याल से 12 के अंदर से 5 बार वो वाली कहानी घटी। मेरे को बोलो 5 ट्रिप्स इनटू, आगे बोलो ना दो और नंबर,
8 into 8.
Eight times eighty four rupees eight.
8 इंटू 84। मेरे को जरा बोलो तुम्हारी रेवेन्यू की कैलकुलेशन के अंदर किधर भी नंबर ऑफ किलोमीटर्स इन्वॉल्व नहीं हो रहा, मेरे को बोलो क्यों?
क्योंकि पहले तो दिया भी टर्न के हिसाब से
इट इज नॉट पर टन किलोमीटर, इट इज पर टन बेटा। एक जगह से दूसरी जगह का टोटल रेट इज 90 इररिस्पेक्टिव ऑफ द डिस्टेंस। बीच में गुड्स ड्रॉप करेंगे अलग बात है, डिस्काउंट नहीं आने वाला, ठीक है। अच्छा बाकी 7 के अंदर से एक बार गुड्स सी के अंदर ही ऑफलोड कर दिया था, लेकिन that will not affect us, so therefore यहां पर आ जाएगा 7 इंटू, दो नंबर और बोलो,
6 into 84.
6 इंटू 84। बस ये 3 रेवेन्यूज 2 कॉस्ट इसके अंदर से सब्ट्रैक्ट कर देना, प्रॉफिट आ जाएगा।
3224 है, 3244 नहीं है, 3224 है। चलो इस क्वेश्चन के अंदर शॉर्ट्स के अंदर तो ऑनेस्टली मैं कुछ बोल ही नहीं सकता था because every line was too important. तो be careful, count 12 trips in a proper way, charges are per ton not per ton kilometre, so just be careful of that, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 जो है, ओके, जस्ट अगर कभी बाय चांस एग्जाम के अंदर पूछ लिया, it will be your good luck only. Okay, इसके अंदर एक absolute tonne kilometres आएगा, जो हम लोगों ने आज तक टन किलोमीटर्स कंप्यूट किया वो absolute tonne kilometres ही होता है, और एक commercial tonne kilometres आएगा, वो देख लेंगे अपन लोग, ठीक है। पढ़े, a truck starts with a load of 10 tons of goods from station P, ठीक है। It unloads 4 tons at station Q and the rest of the goods at R. It reaches back directly to P after getting reloaded with 8 tons of goods at station R. The distance between P to Q, Q to R and then R to P are 40 kilometers and 80 kilometers respectively. Compute absolute ton kilometers, also simply called as ton kilometers, and ये अपने लिए नया है commercial ton kilometers. वो क्या होता है वो देख लेंगे। सुनो तुम लोग क्या करो मेरे लिए ना, तुम लोग ऐसे P, Q और R वो बनाना, ठीक है। हर एक का डिस्टेंस यहां पे लिखना, या ऊपर की तरफ या राइट हैंड साइड की तरफ, ठीक है। और नीचे हर जगह पे टन्स लिखना, कितना टन्स वगैरह तो वो कैरी कर रहा है, ठीक है। एक ऐसे पहले एक डायग्राम बनाओ तुम लोग, एक काम करते हैं यहां पे किलोमीटर्स बाहर की तरफ ही लिखते हैं और यहां पे टन्स। हर एक जगह पे मेरे को तुम लोग ये बताना, ये लिखकर कि कितना किलोमीटर्स है कितना टन्स है, बट सम पढ़ के तुमको वो लिखने का ही है और कुछ नहीं। उसके बाद I will finish off the sum तो माई सेल्फ ओनली। ये बना लो पहले एक बार, then I will show you all the question. P to Q कितना किलोमीटर्स है, कितना टन्स कैरी कर रहा है, क्यू टू आर वो कितना है, और उसके बाद तुमको समझ में आ जाएगा मैंने ट्राइंगल क्यों बनाया और पिछले क्वेश्चन की तरह मैंने स्ट्रेट लाइन क्यों नहीं बनाया। वो तुमको दो मिनट में सम पढ़ के खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। मैं सम की तरफ टर्न कर सकता हूं?
Yes sir.
हाँ, तो एक, हाँ, आप लोग सम देख के you fill in the blanks please.
Yes sir.
Done sir.
हाँ, तो starts with a load of 10 tons from station P, it unloads 4 tons at station Q. तो यहां से लेके यहां तक तो 10 टन्स ही था, फिर उसके बाद अनलोड 4 कर दिया तो कितना बच गया बेटा, 6 टन।
Six ton.
और ये पूरा का पूरा 6 किधर खाली कर दिया, आर के अंदर।
R.
मेरे को एक बार सब लोग जरा बोलना, तुमको समझा मैंने ट्रायंगल क्यों बनाया?
Yes sir.
तो स्ट्रेट लाइन बनाने के अंदर क्या दिक्कत थी मेरे को?
The total of distance between P to Q and Q to R is not equal to P to R.
हाँ, तो यहां पर शायद कोई शॉर्टकट वे होएगा आर से, अ, आर से पी तक आने के लिए, तो इसलिए I made the things in that particular manner, ठीक है। अच्छा, फिर उसने आर से कितना टन्स लिया, 8 टन्स, और वो पी के लिए था, पी पे खाली कर दिया। पी टू क्यू का जो डिस्टेंस है वो कितने किलोमीटर्स का है, 40। उसके बाद क्यू टू आर जो है दैट 60, और are to P जो है वो है 80। अभी इसके अंदर मैं अभी तुम लोगों को क्या सिखाऊं यार, तो लिखो absolute ton kilometres. Absolute ton kilometres 3 बार कंप्यूट कर लो, 40 kilometres into 10 ton, 60 kilometres into 6 tons plus 80 kilometres into 8 tons. ये कितना आता है, किसी ने मेरे को आंसर भी बताया था, ये कितना आता है बेटा?
One thousand four hundred.
1400 ton kilometres. अच्छा, अभी ना इंस्टीट्यूट ने एक अपना इन्वेंशन किया, ओके, तो कॉन्ग्रेचुलेशंस फॉर दैट। वैसा इन रियल लाइफ कुछ होता ही नहीं है। वो लोग बोलते हैं दुनिया में कुछ commercial tonne kilometres भी होता है, तो लिख दो फिर, और क्या लिखो, वो क्या होता है वो बता देता हूं। Commercial tonne kilometres. अच्छा, अभी इंस्टीट्यूट ऐसा बोलता है, which I am not trying to vouch also, commercial ton kilometres कैसे कंप्यूट होगा? It is average load into total distance. यहां पे एक बार वो लिख दो, चलो, average load into total distance. चलो पहले मेरे को डायग्राम देख के जरा बोलो टोटल डिस्टेंस कितना हुआ ये पूरे के अंदर?
180 kilometre.
180 kilometre. सो 40 प्लस 60 प्लस 80। आगे एवरेज लोड सुनो, पहले 10 टन था, फिर 6 टन हुआ, फिर 8 टन हुआ, तीन केसेस है ना, तो तीनों को एड अप करके डिवाइडेड बाय 3 कर दो, that will give you the average load.
एक एक एक।
Okay, बस यहां पे दिखा देना 10 प्लस 6 प्लस 8 अपॉन 3। अगर 4 होते तो एड अप करके डिवाइड बाय 4 कर देते। सो देयरफॉर दिस इज 8 टन्स, टन्स की स्पेलिंग देख लेता हूं, हाँ, T O N N E S into 180, 144, ठीक।
One four four.
आगोश, ये मैंने वही बोला, इंस्टीट्यूट ने अपना कुछ वो किया है, अगर आप वेटेड कर लोगे ना तो एंड के अंदर फिर यही आंसर आ जाएगा। आप ट्राई करना, फिर आप वेट निकालोगे टेकिंग वेट्स, और वेट्स के तौर पे तो आपको डिस्टेंस ही लेना पड़ेगा, तो फिर आंसर वही आ जाएगा 1400। आप ट्राई कर लेना आराम से, ठीक है।